चलिए भाई, तो आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि हम एक डेस्कटॉप application अगर इक्लिप्स आईडीई पे बनाते हैं तो उस पर कैसे कैसे काम करना होगा। देखिए, इक्लिप्स आईडीई को सबसे पहले हमें डाउनलोड करने के लिए ये आपके सामने जो यूआरएल जो दिख रहा है, इस यूआरएल पे आप जाएंगे और यहाँ से देखिए नेटबीन्स को जब आप डाउनलोड करने का ऑप्शन देखेंगे तो आपको वहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, एक अपाचे लाइसेंस के थ्रू और एक ओरेकल की ऑफिशियल साइट पे। तो आपको ओरेकल इक्लिप्स डाउनलोड करना है और जब आप सॉरी नेटबीन्स डाउनलोड करना है, जब आप नेटबीन्स को डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे देखिए नेटबीन्स जेडीके के साथ बंडल आता है, राइट। और इस पर्टिकुलर मतलब आपके नेटबीन्स के साथ क्या-क्या फीचर है वो आप नीचे देख सकते हो कि इसके अंदर ये चीज़ें मतलब आप कर सकते हो। मतलब ये जावा ऐसी इस application के लिए स्पेशली बनाई गई है। अगर आपको जावा डबल ई के लिए इक्लिप्स चाहिए, सॉरी नेटबीन्स चाहिए, तो आप अपना जावा देखिए यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शंस है, जावा ऐसी, जावा डबल ई, यहाँ से जाके आप देख सकते हो। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे हमारे पास मैंने यहाँ से नेटबीन्स जो है डाउनलोड करके रख लिया है। मेरे सिस्टम में ऑलरेडी 8.2 नेटबीन्स है और नेटबीन्स को मैंने इंस्टॉल्ड भी कर लिया है। तो जस्ट आपको कुछ नहीं करना है, डबल क्लिक करना है सॉफ्टवेयर पे, इंस्टॉलेशन प्रोसेस शुरू हो जाएगा और आपको इस तरह से एक window नज़र आ जाएगा, है ना। अब जब आपको यहाँ पे एक window आ जाएगा तो इस तरह से एक Interface आ जाएगा, है ना। यहाँ पे सारी चीज़ें जो भी चीज़ें हैं यहाँ से आप कैंसिल कर दीजिए और यहाँ पे अब आपको कैसे कैसे वर्क करना होता है वो मैं बताता हूँ। देखिए, आप नॉर्मल जो जावा का प्रोजेक्ट जैसे आप इक्लिप्स में बनाते आ रहे हैं वैसे नेटबीन्स में भी बन जाता है। फाइल में जाएंगे आप, न्यू पे जाएंगे, न्यू प्रोजेक्ट पे जाएंगे और यहाँ पे देखिए ये अलग-अलग ऑप्शंस आ रहा है, यानी कि ये जो हमारा नेटबीन्स आईडीई है ये जावा डबल ई वाला है। तो यहाँ पे Java double E application, Java F X application, अलग-अलग टाइप के हम एप्लीकेशंस बना सकते हैं। तो हम इसे जावा ही सेलेक्ट करेंगे और जावा application यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो है उसे रहने देते हैं। और लेट से अभी हम यहाँ पे आ, आ, डेमो ऐप करके एक डेमो ऐप यहाँ पे हम बनाते हैं और जो भी बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग है ये मेन क्लास इसी नाम से बनेगा, तो इसे फिनिश कर लेते हैं। तो अगर आप इक्लिप्स अगर आपको याद हो तो इक्लिप्स में जब हम प्रोजेक्ट बनाते थे तो वहाँ पे भी आपकी एक बाय डिफ़ॉल्ट जावा की प्रोजेक्ट बनाते थे तो वहाँ एक क्लास बन के आ जाती थी और क्लास के अंदर मेन मेथड सब कुछ बन के आ जाता है अपने आप। सिमिलरली नेटबीन्स में भी वही चीज़ होती है। ये देखिए सिंपल जावा की क्लास है और यहाँ पे मेन मेथड बन के आ गया। अब यहाँ पे आप हेलो हाय जो भी आपको लिखना है वो आप स्टेटमेंट लिख के और इसे रन कर सकते हैं। लेकिन बात यह आ जाती है कि अगर हमें कोई डेस्कटॉप application, वो भी GUI application यहाँ पे बनाना है तो कैसे बनाएंगे, तो मैं उसका भी आपको स्टेप समझाता हूँ। यहाँ पे आप S O U T एस ओ यू टी लिख के आप ऐसे एंटर करेंगे तो ये आपको पूरा लाइन आ जाएगा और यहाँ से ये प्ले वाला बटन पे क्लिक करके application को आप रन कर सकते हैं। और सबसे पहले आप ये चेक कर लीजिए कि आपका जो नेटबीन्स आईडी है क्या सक्सेसफुली कॉन्फ़िगर्ड हो गया है या नहीं। तो ये चीज़ आपको तभी पता चलेगा जब आप एक हेलो वर्ल्ड की ऐसे application यहाँ पे रन करेंगे और देखिए यहाँ पे ये रन हो गया। अब बात आ जाती है कि यहाँ पे अगर हमें कोई Swing की application G R G I application बनानी है, stand alone G I application बनानी है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा। देखिए उसके लिए आप जो पैकेज वाइज आप अपना कैटेगराइजेशन कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इसी पर्टिकुलर पैकेज के अंदर ही एक क्लास बना देता हूँ। कैसे बनाएंगे, न्यू में जाएंगे और यहाँ पे जाके आप देखिए नॉर्मल जावा क्लास नहीं बनाएंगे, हम यहाँ से एक जे फ्रेम फॉर्म बनाएंगे, ठीक है। तो अगर आपको याद हो तो हम लोग Swing की application या AWT की application, कोई भी application जब बनाते थे तो हम पहले एक कंटेनर क्रिएट करते थे। तो कंटेनर के लिए आप चाहे जे जे फ्रेम का एक फॉर्म क्रिएट कर लीजिए या जे Panel क्रिएट कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे अभी जे फ्रेम फॉर्म एक लेता हूँ और इसका जो बाय डिफ़ॉल्ट नेम है वो आप अपने हिसाब से, जैसे आप अगर लॉगिन पेज बना रहे हैं तो इसका नाम लॉगिन दे दीजिए एंड इसे फिनिश कर दीजिए। तो आपका ये लॉगिन फ्रेम जो है ये आपका रेडी हो जाएगा। मतलब कहने का ये है कि आप जब मैनुअली कोडिंग करते थे या आप नोटपैड से अगर एक Swing की application बनाते थे तो वहाँ पे आपको बहुत सारा कोड लिखना पड़ता है, ठीक है। आपको पहले क्लास बनानी होती है, फ्रेम को एक्सटेंड करना होता है, फिर उसकी साइज सेट करनी है, उसकी विजिबिलिटी सेट करनी है। यहाँ पे आपको एक सिंगल लाइन में क्लिक करने से ये पूरा फ्रेम आपका रेडी हो गया। आप ऐसा कह सकते हैं कि Swing की एक आ, मतलब जो फ्रेम है वो रेडी हो गया है। अब उसको आप रन भी कर सकते हैं। आप यहाँ से राइट क्लिक कर दीजिए और यहाँ से सीधे कर दीजिए रन फाइल। तो आप देख सकते हो कि आपका एक फ्रेम जो है, एक फ्रेम यहाँ पे रेडी हो गया। आपने एक सिंगल लाइन की भी कोडिंग नहीं करी और आपका फ्रेम रेडी हो गया। और फ्रेम को यहाँ पे क्लोज करना चाहते हैं तो क्लोज कर सकते हैं। उस फ्रेम का ये एरिया है, यहाँ से आप इसकी साइज कम ज़्यादा कर सकते हैं। जब आप नेटबीन्स में यहाँ पे काम करते हो तो यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन दिखता है, एक सोर्स का और यहाँ डिज़ाइन का, ठीक है। तो सोर्स में जाके आप अपने कोड एंड से जब आप देखोगे तो बहुत सारे कोड कुछ ये आईडी ने अपने आप जनरेट करके रखा हुआ है और डिज़ाइन एंड में जब आप जाओगे तो यहाँ पे हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। तो ड्रैग एंड ड्रॉप करने के लिए हमारे पास यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्लेटीज दी गई हैं कुछ, जैसे Swing के कंटेनर्स हैं कुछ, जैसे Panel वगैरह वगैरह, जो भी चीज़ आप यहाँ से लेना चाहते हैं ले सकते हैं। और अगर आप किसी भी component को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे तो उस component की जो प्रॉपर्टी है वो नीचे सेलेक्ट होके आएगी। तो ये उसकी प्रॉपर्टी है। मतलब आप कोई component लीजिए, जैसे फ्रेम भी अपने आप में component है तो उसकी ये प्रॉपर्टी है कि फ्रेम के साथ आप क्या कर सकते हो। जैसे फ्रेम का आप यहाँ टाइटल सेट कर सकते हो, बाय डिफ़ॉल्ट इसका कोई टाइटल नहीं है। तो अगर मैं यहाँ पे लॉगिन लिख देता हूँ और इसे सेव कर देता हूँ तो जब आप application को रन करोगे तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि ये application जब रन होगी तो इसका टाइटल यहाँ पे लॉगिन लिखा आ गया, राइट। तो इसी तरह से आप कोई भी प्रॉपर्टी यहाँ से यूज कर सकते हैं।
ठीक है। तो जैसे यहाँ पे बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं, आप ये प्रॉपर्टी का जो डिटेल स्टडी करोगे तो आपको एक एक करके पता चलेगा कि इस प्रॉपर्टी का क्या यूज़ है। अभी मैं एक सिंपल सा एक लॉगिन फॉर्म आपके लिए डिज़ाइन करके दिखाता हूँ। अच्छा, अब यहाँ पे एक चीज़ और आप देख सकते हो कि यहाँ पे सारे Component को रन करने के साथ उसके प्रीव्यू वगैरह, देखिए आप जो भी डिज़ाइन आप कर रहे हो उसका प्रीव्यू देखने का भी ऑप्शन है। आप चाहें तो यहीं से इसका प्रीव्यू देख सकते हैं कि ये किस तरह से दिखेगा, है ना। तो एक प्रीव्यू ऑप्शन हो गया और यहाँ पे ये connection mode, right, selection mode, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। चलिए मैं फ़िलहाल अभी, अच्छा, और Swing के Component देखिए यहाँ पे हैं, उसके कंट्रोल्स यहाँ पे हैं और थोड़ा सा और नीचे हम इसे स्क्रॉल करते हैं तो आप देखिए Swing के जो है कुछ मेन्यूज़ हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे उसके Swing के Component, AWT के भी components हैं, ठीक है। आप जो भी चाहें यहाँ पे components ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक मेन्यू आइटम Swing के मेन्यूज़ के अंदर से एक मेन्यू आइटम यहाँ से ड्रैग करूँगा और यहाँ पे ये मेन्यू आइटम लगा दूँगा, राइट, डायरेक्ट। सॉरी, शायद ये आइटम अभी मेरा सेलेक्ट नहीं हुआ, सो जस्ट ए सेकेंड, मैं एक पहले मेन्यू बार ले लेता हूँ, राइट। तो डायरेक्ट मेन्यू आइटम एक्चुअली जब मैंने आपको Swing पढ़ाया था उस टाइम पे बताया था, तो डायरेक्ट आप मेन्यू मेन्यूज तो नहीं लगा सकते, पहले मेन्यू बार लगाना होता है, देन मेन्यूज़ लगाना होता है। तो देखिए मैंने यहाँ पे फाइल और एडिट दो मेन्यूज़ यहाँ पे ले लिया। आप इस मेन्यू पे ऐसे क्लिक करोगे तो राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टी भी आप देख सकते हो यहाँ से। ये मेन्यू की प्रॉपर्टी है, यहाँ से आप जो इस पर सेटिंग करना चाहते हो फर्दर कर सकते हो, जैसे इस मेन्यू पे इवेंट करना, इसका बैकग्राउंड कलर सेट करना वगैरह वगैरह। अब यहाँ से आप इसको प्रीव्यू करके यहाँ से देख सकते हो, ये application जब रन हो गया आएगी तो इसमें ये फाइल और ये एडिट मेन्यू इस तरह से दिखेगा। फिलहाल मुझे यहाँ पे बस आपको ये बताना था कि इस तरह से मेन्यू लग सकता है। अगर मैं कोई एक लॉगिन application बना रहा हूँ तो उसके लिए मुझे Label चाहिए, तो मैं Label को यहाँ ड्रैग करके यहाँ पे लगा लेता हूँ और लेट से मैं इस Label के यहाँ पे ड्रैग करके अब मुझे इस पर कुछ लिखना है, क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट जे Label लिखा हुआ है, तो आप एक सिंगल क्लिक इस पर करेंगे, राइट, डबल क्लिक नहीं करेंगे, इस पर सिंगल क्लिक करेंगे। देखिए जैसे सिंगल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप डायरेक्ट जाके एडिटिंग कर सकते हैं। सिंगल क्लिक करेंगे वो भी लेफ्ट, है ना। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया जी लॉगिन पेज, ओके। अब इस पर्टिकुलर Label की प्रॉपर्टी अगर आप देखो, क्योंकि ये Label ही सेलेक्टेड है, जो आइटम आप सेलेक्ट करोगे उसकी प्रॉपर्टी देखेगी। जैसे अभी अभी ये Label की प्रॉपर्टी है। अब अब अगर मैं यहाँ क्लिक कर देता हूँ तो ये देखिए ये जे frame की प्रॉपर्टी है, यहाँ लिखा आ रहा है कि ये जे frame की प्रॉपर्टी है। अगर मैं मेन्यू पे सेलेक्ट करके यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये देखिए जे मेन्यू की प्रॉपर्टी है। अगर मैं ये Label पे क्लिक करके कर रहा हूँ तो ये जे Label की प्रॉपर्टी है। अब इसका जो फॉन्ट साइज है वो ये है, आप इसकी फॉन्ट साइज यहाँ से बोल्ड कर सकते हो। बाय डिफ़ॉल्ट जो इसकी साइज है उसको आप बढ़ा सकते हो। ओके कर दीजिए। यहाँ पे सॉरी ये बहुत कम हो गया, आ, इसकी साइज मैं थोड़ा और बड़ा कर लेता हूँ, लेट से मैं इसकी 45, चलिए ठीक है इतना, एंड ओके कर देता हूँ। तो देखिए लॉगिन पेज इतना बोल्ड साइज में ये हमारा दिख जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ड्रैग एंड ड्रॉप का ऑप्शन होता है। जब आप ड्रैग एंड ड्रॉप का ऑप्शन है और जितना बढ़िया इंटरफेस यहाँ पे ये स्पेशली नेटबीन्स की में मिलता है और ये सारी फंक्शनलिटी मिलती है, वो बाकी आईडीज़ में नहीं मिलता, इसलिए मैं यहाँ पे नेटबीन्स में ही मूव किया हूँ। ठीक है, अब देखिए इसके जस्ट नीचे आपको मतलब जो भी डिज़ाइनिंग चाहिए आप यहाँ पे स्पेशली कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल एक Label बनाने के बाद यहाँ पे यूज़र नेम और इसी Label को दोबारा कॉपी और पेस्ट कर दूंगा, तो यहाँ पे देखिए दोबारा आ जाएगा। तो ये दो Label हमारे पास यहाँ पे आ गए, एक यूज़र नेम एंड एक पासवर्ड के लिए, राइट। अब देखिए एक किसी भी Label के अंदर या किसी भी Component के अंदर एडिट करने के दो ऑप्शन हैं। आप राइट क्लिक करके उसकी प्रॉपर्टी में भी जा सकते हैं। देखिए यहाँ एडिट टेक्स्ट का भी ऑप्शन आता है, ठीक है, एडिट टेक्स्ट पे जाएंगे, आप ऐसे भी राइट क्लिक करके कर सकते हैं। लेट्स से मैंने इसका नाम दे दिया इंटर ईमेल, ओके, एंड जो दूसरा वाला एडिट टेक्स्ट है इस पर भी सिंगल क्लिक करके इंटर पासवर्ड, राइट। आप इस तरह से ओनली पास लिख देते हैं। अब देखिए ये थोड़ा सा यहाँ पे डिज़ाइनिंग का थोड़ा इशू है, मतलब ये बिल्कुल इसके पैरेलल होनी चाहिए, थोड़ा देखने में अच्छा लगे, लुक एंड फील थोड़ा अच्छा लगे। ये देखिए मैंने बिल्कुल एकदम इसके बराबर सेट कर रहा हूँ, ठीक है, ओके, ठीक है। तो अब आप ऊपर नीचे यहाँ पे जो भी ऑप्शन आप सेट करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन हाँ जो भी आप यहाँ पे आइटम सेलेक्ट करोगे उसकी प्रॉपर्टी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इवन टेक्स्ट की भी प्रॉपर्टी होगी, देखिए यहाँ पे, यहाँ से आप टेक्स्ट भी चेंज कर सकते हैं। सो फिलहाल ये हमारा एक Label हो गया जहाँ से हमने एक Label क्रिएट कर लिया। अब जो भी Component आपने मैनुअली पढ़ रखा है वो सारे Component यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो। जैसे मैंने एक Textfield को बनाने के लिए यहाँ पे एक जे Textfield एरिया ले लिया, राइट। अब यहाँ से आप पासवर्ड फील्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए पासवर्ड का भी होगा, जे पासवर्ड का भी एक फील्ड होगा, एंड uh, ये देखिए पासवर्ड फील्ड यहाँ पे पड़ा हुआ है, यहाँ से ड्रैग करके ये पासवर्ड वाला फील्ड भी आप यहाँ से ले सकते हैं। और बिल्कुल ये थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, या एक काम मैं और करता हूँ, इसको रहने देता हूँ, ये जो Label है इसको थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, ओके। अब देखिए यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो टेक्स्ट आ रही है, सॉरी देखिए डबल क्लिक करते ही मैं उस कोड में चला गया फिलहाल। तो यहाँ से हमें सिंगल क्लिक करना है, देखिए यहाँ से ये जो भी टेक्स्ट आ रहा है वो हटा देंगे। ये जो पासवर्ड में, सॉरी यहाँ से जो पासवर्ड में लाइनें आ रही हैं बाय डिफ़ॉल्ट, जो टेक्स्ट आ रहा है बाय डिफ़ॉल्ट वो भी हम हटा सकते हैं।
सॉरी, तो अब देखिए कई बार ये है ना चेंज करने में दिक्कत हो जाती है, हम राइट क्लिक करके एडिट में जाएंगे और यहाँ से हटा देंगे। ओके, अब यहाँ से देखिए मुझे कोई बटन बनाना है तो हम कोई भी बटन यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेते हैं। लेट से मैंने एक ये बटन उठाया Swing का component और ये बटन यहाँ पे लगा लिया। सो ये हमारा हो गया लॉगिन के लिए, राइट। सो मैं बटन, ओके बटन मैं बेसिकली यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ और इसकी जो साइज है ऊपर वाले फील्ड के कितना मैं ले लेता हूँ। ओके, अब यहाँ पे ये बटन जो मैं है इसका नाम लॉगिन लिख लेता हूँ और मैं एक इसी बटन को कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, एक और बटन क्रिएट कर लेता हूँ, या ये दोनों बटन इसी Textfield के पैरेलल रख लीजिए, राइट। अब इस पर्टिकुलर बटन की प्रॉपर्टी पे आप एडिट करके यहाँ पे मैं क्लियर ले लेता हूँ। तो इस तरह से आप ये देख सकते हैं जब आप application को रन करेंगे यहाँ से। सो ये देखिए मैंने application को रन कर दिया, तो इस तरह से आपका लॉगिन पेज जो है एक रेडी हो गया, राइट, जिसमें हमारा फाइल मेन्यू, एडिट मेन्यू ले लिया, जिसमें से हमने ये ईमेल के लिए फील्ड ले लिया, पासवर्ड के लिए, और एक लॉगिन के लिए बटन हमने बना लिया। ओके, अब जैसे मैं मान लीजिए कि यहाँ पे लॉगिन के लिए मैं कुछ इवेंट फायर करना चाहता हूँ, कुछ लॉजिक लिखना चाहता हूँ, तो अब ये क्वेश्चन आ जाता है कि वो कैसे लिखेंगे। और दूसरी चीज़, अगर मैं ये चाहता हूँ कि मैं कोई दूसरा frame बनाऊँ, दूसरा फॉर्म बनाऊँ, तो उसको हम कैसे कॉल करेंगे। तो देखिए इसके लिए भी मैं आपको बता देता हूँ तरीका। जैसे आपने, आप एक काम करिए, इसी लॉगिन पेज को यहाँ से कॉपी कर लीजिए और इसी को दोबारा यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। इसका नाम लेट से मैं रजिस्टर लिख देता हूँ और यहाँ पे, यहाँ पे इसे ओके कर लेता हूँ। अभी देखिए यही सेम पेज में ना यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पेज बन गया, सारा चीज़ वही है, बस मैं यहाँ पे इसका आ, पेज का जो जहाँ पे लॉगिन लिखा हुआ था यहाँ पे मैं इसका टाइटल जो है यहाँ पे बदल देता हूँ, रजिस्टर पेज, राइट। और बाकी यहाँ पे जो लॉगिन लिखा हुआ था यहाँ पे मैं रजिस्टर लिख देता हूँ। ओके, एंड इसके अलावा क्या करेंगे हम, लॉगिन हो गया, रजिस्टर हो गया, और जो हमारा लॉगिन वाला बटन है, लॉगिन वाला पेज है, यहाँ पे मैं एक नया बटन इसी जस्ट नीचे यहाँ पे ले लेता हूँ या यहाँ पे मैं ले लेता हूँ और एक सिंगल क्लिक करके यहाँ पे लिख देता हूँ मैं न्यू यूजर्स, राइट। तो यहाँ पे नया यूजर्स के लिए हम इवेंट लिखेंगे। देखिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि नया यूजर्स पे अगर मुझे क्लिक करना है और मैं चाहता हूँ रजिस्ट्रेशन का पेज आ जाए तो क्लिक इवेंट यहाँ पे कैसे करेंगे। तो किसी भी बटन पे इवेंट करने के लिए राइट क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आता है इवेंट्स। यहाँ पे देखिए आपको जो टाइप का इवेंट परफॉर्म करना है वो कर सकते हैं। तो मुझे एक्शन इवेंट करना है, एक्शन परफॉर्म के अंदर। तो देखिए एक्शन परफॉर्म उस पर्टिकुलर बटन के लिए, जो बटन हम, जिस बटन पे हम इवेंट करना चाहते हैं, हमारे पास तीन बटन है, सारे बटन का देखिए यहाँ पे वो लिखा हुआ है। तो नॉर्मल application में क्या होता है कि हम सोर्स क्रिएट करते हैं, फिर लिसनर क्रिएट करते हैं, सोर्स का लिसनर से रजिस्ट्रेशन करते हैं। यहाँ पे हमें कोई लिसनर इंप्लीमेंट नहीं करना है, हमारे उस बटन का ऑलरेडी कॉल बैक मेथड बना होता है जहाँ पे हमें डायरेक्टली लॉजिक लिखना है। तो मुझे कुछ नहीं करना होगा, जस्ट मैं यहाँ से अपनी जो रजिस्टर क्लास है उस रजिस्टर क्लास का रजिस्टर क्लास का जो मेन मेथड है उसको मैं डायरेक्टली कॉल कर लेता हूँ और यहाँ पे पास कर देता हूँ नल, राइट। तो जैसे मैं बटन पे क्लिक करूँगा तो ये रजिस्ट्रेशन क्लास से आ, उस पर्टिकुलर मतलब लॉगिन लॉगिन से जो है रजिस्ट्रेशन क्लास ओपन हो जाएगा। So let me just run this file. ये देखिए, ये देखिए रन फाइल को जैसे मैंने रन करा, ये न्यू यूज़र पे क्लिक करा तो ये फॉर्म ओपन हो गया। अब अगर आप ये चाहते हो कि जब मैं न्यू यूज़र पे क्लिक करूँ तो ये लॉगिन का फॉर्म हट जाए, तो उस केस में भी हम यहाँ पे अलग-अलग टाइप के एक्शंस कर सकते हैं, राइट। तो उसके लिए देखिए इसी पे अब मैं डबल क्लिक करूँगा और जो करंट फॉर्म है उसको मैं यहाँ से डिस्पोज कर दूँगा। तो यहाँ से मैं क्या कर देता हूँ, दिस डॉट या जे फ्रेम जो हमारी होगी class J frame dot set, J frame के अंदर सॉरी जे फ्रेम क्लास का जो ऑब्जेक्ट है, हमारी फ्रेम क्लास का जो ऑब्जेक्ट है, ये कहीं पे बना है या नहीं इसे हमें देखना पड़ेगा। मेन्यू है, फील्ड है, बटन है, अच्छा ठीक है। फिर अगर हमारी क्लास फ्रेम को एक्सटेंड कर रही होगी तो दिस डॉट सेट विजिबल, और यहाँ पे हमें सेट विजिबल के अंदर जे फ्रेम क्लास का ही कुछ स्टैटिक कांस्टेंट है, लाइक डिस्पोज है, है ना, dispose on close, sorry J frame dot one second, this dot dispose कर देते हैं। डिस्पोज करंट क्लास पे ये यस, ये डायरेक्ट कॉल हो जाएगा एक्चुअली, यस। तो ये हमारी जो करंट जो frame होगी वो क्लोज हो जाएगी और अगली एक्टिविटी मतलब अगला जो स्क्रीन है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से मैं application को रन कर देता हूँ। देखिए मैं application को जैसे रन करूँगा, अब मैं यहाँ पे लेके आता हूँ क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जीरो जीरो कोऑर्डिनेट पे ओपन होगा। तो आप यहाँ कोऑर्डिनेट भी उसकी प्रॉपर्टी में जाके सेट करते हैं। देखिए जैसे मैं न्यू यूजर पे क्लिक करूँगा तो देखिए रजिस्ट्रेशन पेज आ गया और जो लॉगिन पेज का एक्टिविटी मतलब इस frame था वो हमारा गायब हो गया, राइट। तो अब यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन के टाइम पे अब आप यहाँ पे जो भी डेटा डालेंगे और यहाँ से डेटा डालने के बाद इसको गेट करके इसका रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप अब इसका जो लॉजिक है वो कहाँ लिखेंगे, वो लॉजिक आप इस रजिस्ट्रेशन पेज पे लिखेंगे, राइट। तो इस रजिस्ट्रेशन के जो इवेंट है इस पे इवेंट्स पे जाके आप इस एक्शन परफॉर्म में जाके यहाँ पे इसका लॉजिक लिखेंगे, राइट। इस Button का भी अपना एक एक्शन परफॉर्म्ड होगा, तो इसका ये एक्शन परफॉर्म्ड है बेसिकली, ठीक है। तो अब जैसे मान लीजिए कि आपको उस पर्टिकुलर फील्ड से डेटा गेट करना है और इसको डेटाबेस में सेव करना है, डेटा स्टोर करना है, तो उसका जो काम है वो तो मैं आपको आगे बताऊंगा डेटाबेस में कैसे सेव करना होता है। अभी के लिए मैं क्या मतलब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, Textfield का जो डेटा है वो गेट करके आपको दिखाता हूँ। तो इसके लिए J Textfield, J Textfield one dot get text ये मेथड होता है जिससे हम Textfield का जो है डेटा गेट करते हैं, राइट। और इसको हमने स्ट्रिंग वेरिएबल में होल्ड कर लिया, राइट। तो जैसे मैं एक डेटा गेट कर रहा हूँ ऐसे मैं सारा डेटा गेट कर सकता हूँ। बस मैं आपको इस डेटा को गेट करके और यहाँ पे प्रिंट करके दिखा देता हूँ। जस्ट लाइक मैं यहाँ पे जो नेम होगा, जो भी मैं यूज़र से नेम दूंगा, ये यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। तो let me just run this application directly, ठीक है। मैं यहाँ पे नाम दूंगा, फिलहाल यहाँ मुझे ईमेल देना चाहिए actually, Ram at Gmail dot com, और यहाँ पे पासवर्ड कुछ दे देता हूँ। जैसे मैं रजिस्टर Button पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं नेम हमारा गेट होके आ गया। तो इसी तरह से आप किसी भी मतलब Component को यहाँ से ड्रैग करके आप ले सकते हो। अगर आप एक login page, registration page, forget password page या जे टेबल, जो भी Component यहाँ से लेना चाहते हो ड्रैग करके यहाँ पे रखिए। और अगर आप ड्रैग करके नहीं भी रखना चाहते हो तो आप सोर्स कोड में जाके कोडिंग करिए और ड्रैग करके रखते हो तो हर Component की जो प्रॉपर्टी है, यहाँ पे दो चीज़ होती है। पहला है प्लेटीज, प्लेटीज मतलब components हो गए, जो भी components आपको यहाँ से उठा के रखना है रख सकते हैं, और जो Component आप सेलेक्ट करोगे उसकी प्रॉपर्टी यहाँ पे दिख जाएगी कि उसमें फॉन्ट कलर, बैकग्राउंड कलर, उसकी टेक्स्ट, उसकी स्टाइलिंग, है ना। यहाँ पे आप सारा चीज़ लेके और हर एक Component की डिटेल स्टडी कर सकते हैं, राइट। तो।